Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं बनाने वाली हूँ masala pulao. Masala pulao बनाना बहुत ही ज़्यादा सिंपल होता है और खाने में इसका टेस्ट किसी भी बिरयानी से कम नहीं है। इसे आज हम प्रेशर कुकर में बनाएंगे, तो ये एक बहुत ही ईजी एंड क्विक रेसिपी है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं इसको बनाना। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 1.5 ग्लास बासमती राइस लिया है। इसे मैंने ग्लास से नापा है, ये वाले ग्लास से। आप इसे किसी भी चीज़ से नाप सकते हो, बस आप जिससे भी नाप रहे हो पानी आपको उसी से लेना है। इसे हम पहले अच्छे से धुल लेंगे। यहाँ पर मैंने इसे 3 से 4 बार अच्छे से धुल लिया है। अब इसमें हम पानी डालेंगे और इसे 10 से 15 मिनट के लिए इसी पानी में हम भीगे रहने देंगे। तब तक हम आगे की तैयारी करेंगे। यहाँ प्रेशर कुकर हमारा अच्छे से गर्म हो गया है, तो मैं इसमें एक बड़ा चम्मच बटर डाल रही हूँ। बटर डालने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप इसकी जगह घी भी डाल सकते हो या फिर आप सिर्फ तेल के साथ इसको बना सकते हो। इसमें 2 से 3 चम्मच तेल भी डाल लेंगे, इससे बटर हमारा जलेगा भी नहीं। बटर हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया, तो इसमें आप कुछ खड़े मसाले डालेंगे। 2 तेज़पत्ता डाल रही हूँ, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का डाल रही हूँ, 3 छोटी इलायची डाल रही हूँ, 5 लौंग डाल रही हूँ, 1 चम्मच इसमें जीरा डालेंगे और 1 चम्मच इसमें सौंफ डालेंगे। सौंफ डालने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसको हल्का सा पका लेंगे ताकि जीरा जो है वो हल्का सा क्रैकल करना शुरू कर दे। गैस की फ्लेम को मीडियम पे रखना है। ये देखिए जीरा हमारा यहाँ पे अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो मैं यहाँ पे अब प्याज डाल रही हूँ। मैंने यहाँ पे 2 मीडियम साइज़ की प्याज ली है, जिसे मैंने इस तरीके से स्लाइसेस में कट किया है। इसे मिला लेंगे। अब हम प्याज को यहाँ पे तब तक पकाएंगे जब तक प्याज हमारी ट्रांसलूसेंट ना हो जाए। तो गैस की फ्लेम को यहाँ पे मीडियम पे रखेंगे और इसको इसी तरीके से चलाते रहेंगे। प्याज को हमें यहाँ पे गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। ये देखिए प्याज हमारी ट्रांसलूसेंट हो गई है, इस पर एकदम लाइट सा कलर आ गया है। तो अब मैं यहाँ पे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन डाल रही हूँ। इसे मैंने ग्रेट करके डाला है, आप चाहो तो इसका पेस्ट भी डाल सकते हो। 3 हरी मिर्च डालिए, इस तरीके से लंबी काट कर इसे मिला लेंगे और इसे भी कुछ सेकेंड तक पका लेंगे ताकि जो अदरक लहसुन का कच्चापन है वो निकल जाए। तो यहाँ पे मैंने अदरक लहसुन को अच्छे से पका लिया है। तो इसमें अब हम आलू को डालेंगे। मैंने यहाँ पे 2 बड़े आलू लिए हैं, इस तरीके से पीसेस में कट कर लिया है, तो इसे डाल लेंगे। एक बाउल में इसमें फ्रोज़न मटर डाल रही हूँ, ये 200 ग्राम है, तो इसे भी डाल लेंगे। और जो इसका मेन इंग्रेडिएंट है वो है टमाटर। तो मैंने यहाँ पे 3 मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं और इसे मैंने छोटी पीसेस में कट कर लिया है, तो इसे डाल लेंगे और अच्छे से मिलाएंगे। आप चाहो तो यहाँ पे आप और भी सब्जियों को डाल सकते हो। अब इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक टमाटर हमारा अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाता। यहाँ पे मैं 1 चम्मच इसमें नमक डाल रही हूँ। नमक डालने से जो टमाटर है वो जल्दी गल जाएगा। इसे मिला लेंगे और 1 से 2 मिनट तक इसे मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। तो इसे अब हम ढक देंगे और ढक के पकाएंगे।
यहाँ पे मैं चेक कर रही हूँ, ये देखिए टमाटर हमारा अच्छे से गल गया है। अब इसमें हम सूखे मसालों को डालेंगे। मैं 1 चम्मच इसमें कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ, इससे बहुत ही बढ़िया कलर आएगा। 1 चम्मच इसमें धनिया पाउडर डाल लेंगे। आधा चम्मच इसमें हल्दी डालेंगे। स्वाद के अनुसार इसमें नमक को डाल लेंगे। नमक को थोड़ा सा ध्यान से डालिएगा क्योंकि पहले भी हमने नमक को डाला है। 1 चम्मच इसमें बिरयानी मसाला डालेंगे और हाथों से क्रश करके इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे, इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। इसे अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पे आप देख रहे हैं टमाटर कितना अच्छे से गल गया है। तो इसी तरीके से टमाटर को अच्छे से पका लेना है। अब इसमें चावल को भी डाल लेंगे। चावल को डालने के बाद इसे बिल्कुल हल्के हाथों से मिलाएंगे। चावल भीगा हुआ है तो टूट सकता है, तो इसे अब मैं बिल्कुल हल्के हाथों से मिला लूँगी। यहाँ पर मैं थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल रही हूँ, इसे भी मिक्स कर लेंगे। इसे मैंने एकदम अच्छे से मिला लिया है। अब इसे हम लो फ्लेम पर 1 मिनट के लिए ढक देंगे। सिर्फ 1 मिनट के लिए इसको ढकना है। यहाँ पे मैं 1 मिनट बाद इसे चेक कर रही हूँ। ये देखिए, इसे बिल्कुल हल्के हाथों से मिलाएंगे। सारी चीज़ें देखिए एकदम अच्छे से भुन गई हैं और जो हल्दी का कच्चा फ्लेवर था वो भी निकल गया है। अब इसमें हम पानी को डालेंगे। मैंने इसी ग्लास से 1.5 ग्लास चावल लिया था, तो मैं इसी ग्लास से 2.5 ग्लास पानी डालूंगी। तो मैंने अभी 1 ग्लास पानी डाला है, ये दूसरा ग्लास और ये आधा ग्लास। तो टोटल मैंने 2.5 ग्लास पानी डाला है। इसे मिला लेंगे। यहाँ पर मैं 1 नींबू का रस डाल रही हूँ, इससे जो चावल है वो बहुत ही खिले खिले बनेंगे। अब इसमें हम लिड लगा लेंगे और हाई फ्लेम पर 2 विसल्स लगाएंगे। उसके बाद हम गैस को बंद कर देंगे और इसे हम अच्छे से ठंडा होने देंगे। यहाँ पे मैंने 2 विसल्स लगा ली हैं, ये अच्छे से ठंडा हो गया, प्रेशर भी देखिए अपने आप निकल गया है। तो अब मैं आपको खोल के दिखाती हूँ। ये देखिए कितना बढ़िया चावलों में कलर आया है और खुशबू तो बहुत ही अच्छी आ रही है। हल्का हल्का फोक से इस तरीके से कर लेंगे। आपको मैं एक बार पास से भी चावल चेक कराती हूँ। ये देखिए, फोक से इस तरीके से करने से जो हल्की हल्की स्टीम होगी वो निकल जाएगी। इससे जो नीचे के चावल है वो ओवर कुक नहीं होंगे। तो इसे अब हम सर्व करेंगे। ये देखिए चावल का दाना देखिए एकदम अलग अलग हो रहा है और खाने में इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया है। तो था ना कितना आसान इसको बनाना। तो इसे आप ट्राई करिएगा, फिर मुझे ज़रूर बताइएगा कि कैसा बना आपका masala pulao. मैं आपको एक बार और दिखा देती हूँ। ये देखिए अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ शेयर करिएगा अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा। फिर मिलेंगे एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।